गाइस ये है दिलाराम में चूर चूर नान, Dehradun के फेमस नान है इनके पास और एक नंबर नान ये लोग बेचते हैं यहाँ पे। और गाइस देख सकते हैं आप कितनी भीड़ हो रखी है यहाँ पे, ऐसा लग रहा है जैसे लंगर चल रहा होगा। गाइस आओ और यहाँ पे खाओ।
तो गाइस लोगों को देख के जेलस फील हुआ और हम भी आ गए यहाँ पे। तो गाइस मौसम कुछ इस तरह का हो रखा है कि आप देख सकते हैं झमाझम बारिश हो रही है, अच्छा मौसम हो रखा है। और ये हमारा तिरंगा कैसा लहरा रहा है बारिश को भी। तो गाइस इतनी भयंकर आग देखने के बाद तो अपने शरीर में गर्मी आ गई थी और उसके बाद जो होने वाला है आप देख के हैरान हो जाओगे, क्योंकि अब आने वाली है अपनी प्लेट। और गाइस ये भी बेचारा थक के मारे गिर गया बारिश के हवा के कारण। तो गाइस अब Shivanya बताएगी आपको Shivanya क्या खाने वाली है।
क्या क्या उंगली हटाओ पहले।
तो गाइस जिसका हमें इंतज़ार था वो घड़ी आने वाली है। तो गाइस ये देखिए, ये आई अपनी प्लेट। तो गाइस बस एक माहौल बन गया बहुत प्यारा सा, क्योंकि बाहर बारिश हो रही है और जो प्लेट इतनी अच्छी सजाई हुई थी इसे देख के तो मज़ा ही आ गया गाइस। अब ये Shivanya का ट्राई होने वाला है फर्स्ट, देखते हैं क्या होता है। मम्मी ने इसकी ट्राई करी, बहुत अच्छा है। Shivanya भी, शिवान भी कुछ बोलना चाह रहा था और अब इसकी मम्मी लेग पीस उठा के दिखाएगी आपको, chicken leg piece चारों तरफ से घुमाने के बाद। ये देखिए, वाह। तो गाइस बहुत ही बढ़िया प्लेट और मात्र चिकन की दो नान के साथ ढाई सौ रुपये की प्लेट है ये। और इसमें आपको दो पीस मिलेंगे, सैलेड मिलेगा, चटनी मिलेगी ग्रीन और दो चूर चूर नान मिलेंगे। तो गाइस हम लोग यहाँ सिर्फ ट्राई करने आए थे, लेकिन ऑलमोस्ट मज़ा ही आ गया क्योंकि हमसे देखा नहीं गया। कल रात को हम लोग आइसक्रीम खाने निकले थे और हमें यहाँ इतनी ज़्यादा भीड़ दिख रही थी, उस वजह से हमने सोचा हम भी आके यहाँ पे खाते हैं। तो गाइस ये देखिए, इसके अलावा हमने दो नान और मंगाए थे। ये नान दिख रहे हैं आपको, बटर नान, स्टफिंग आलू की बहुत प्यारी सी थी इसमें। ये देखिए guys, yummy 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 yummy.
हाँ ये तो छोड़ दो।
और हाँ, एक ख़ास बात, जो इसका मैनेजमेंट है वो एक लेडी संभालती है। तो गाइस इतना अच्छा इनका नेचर है और मैं तो हैरान हुई देख के कि इतना बड़ा क्राउड यहाँ पे लगता है, मतलब कस्टमर्स यहाँ आते हैं उनको हैंडल करना इन अकेले ही करती है। इसके बाद इनका स्टाफ भी है, तो पूरा मैनेजमेंट इतना अच्छे से संभालती है। तो रिस्पेक्ट है, सैल्यूट है इनके लिए। और गाइस हमें तो मज़ा आ गया। तो गाइस लास्ट में ओनर ने हमसे पूछ लिया कि are you guys food blogger, तो हमने कहा यस।